बस ये तीन काम करें, आपकी किडनी कभी खराब नहीं होगी और आप एक निरोगी जीवन जिएंगे। किडनी डिटॉक्स भी होगी, किडनी मजबूत भी होगी और आपको बहुत सारे लाभ मिलेंगे। कौन से ही तीन काम जो आपको अपनी दिनचर्या में इंक्लूड करने हैं जिसकी वजह से आपको बहुत सारे लाभ मिलेंगे। तो उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको बहुत पसंद आएगी। जानकारी अच्छी लगे तो इसे लाइक करना और इसे सभी के साथ में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। हेलो एवरीवन, वेलकम बैक। मैं आपकी होस्ट एंड दोस्त मधु आज की इस वीडियो में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज हम जो है बात करने वाले हैं किडनी को हेल्दी रखने के बारे में। किडनी जो कि हमारे शरीर का एक बहुत ही महत्वपूर्ण हिस्सा है, अगर ये ठीक से काम नहीं करती है तो शरीर तो बीमार होता ही है, इसके अलावा हमारे बहुत सारे पैसे भी खर्च होते हैं। तो कोशिश की जाए इसको डिटॉक्स करने की, इसको स्वस्थ रखने की। तो इसके लिए तीन काम आपको करने हैं जो कि करना बहुत ही आसान है। सबसे पहला जो काम है वो है समय-समय पर अपनी किडनी की सफाई करना। ये कैसे होगा? जितने भी हमारे आसपास सीजनल फल और सब्जियां हमें मिलती हैं वो ही हमारी किडनी को क्लीन करने, उसको साफ करने में मदद करती हैं। तो इसलिए जब भी सीजन की सब्जियां आती हैं भरपूर मात्रा में खाएं, सीजन के फल खाएं। इसके अलावा आपके आसपास मौजूद जितने भी हरे पत्ते हैं जो कि खाए जा सकते हैं, जैसे कि सदाबहार का पत्ता है, इसके अलावा तुलसी का पत्ता है, इसके अलावा नीम का पत्ता है, इसके अलावा आप पीपल का पत्ता इस्तेमाल कर सकते हैं। ये सब आपकी किडनी की सफाई करने में मदद करते हैं। अगर हफ्ते में तीन या चार दिन के लिए इनमें से कोई भी एक पत्ता आप चबाकर खाते हैं तो इससे किडनी डिटॉक्स हो जाती है, किडनी साफ होती है और आपको किडनी को मजबूत करने में भी मदद मिलती है। दूसरा जो सबसे ज़रूरी काम आपने करना है वो ये कि अपने पानी की मात्रा को नियंत्रित करना है, यानी कि समय-समय पर थोड़ी-थोड़ी मात्रा में पानी को पीते रहना है, जिससे कि आपका यूरिन बार-बार आपको आए और उसकी वजह से बॉडी के अंदर या किडनी के अंदर जो टॉक्सिन्स इकट्ठे हैं वो बॉडी के अंदर से निकलते रहें और आपको इसमें लाभ मिले। कैसे करना है ये? देखिए, सादा पानी हम बार-बार नहीं पी पाते हैं, तो कोशिश करें पानी में कुछ चीज़ें इंक्लूड कर लें जिससे इसका टेस्ट भी इन्हेंस हो जाए और आपको इसे लेने में भी आसानी हो। तो आप यहाँ पर जो है एल्कलाइन वाटर का इस्तेमाल कर सकते हैं। एल्कलाइन वाटर का अगर इस्तेमाल करते हैं तो ये किडनी को बहुत तेज़ी से साफ करता है, किडनी को मजबूत करता है और यूरिन की मात्रा को बढ़ा देता है, जिसकी वजह से किडनी में मौजूद जो टॉक्सिन्स हैं वो बहुत आसानी से निकल जाते हैं। तो इसके लिए आप क्या करें, एक या दो लीटर पानी को खीरे के टुकड़े काट कर उसमें डाल दें, उस पानी का इस्तेमाल करें, या फिर पुदीने की पत्तियां उसमें डाल दें, उस पानी का इस्तेमाल करें, तुलसी की पत्तियां डाल करके पानी पी सकते हैं, या फिर आप जो है थोड़ी मात्रा में कोई भी घर में सब्जियां हैं जैसे कि हरा धनिया है उसे इंक्लूड करके पी सकते हैं, सौंफ डाल करके पानी पी सकते हैं, आप साबुत धनिया डाल करके पानी पी सकते हैं। ये पानी आपकी किडनी को आसानी से डिटॉक्स भी करता है और इससे पानी पीने में भी आपको मदद मिलती है।
लेकिन इसका कहने का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप ढाई लीटर पानी पिएं, तीन लीटर पानी पिएं। देखिए, जब भी आपको प्यास लगेगी आपका शरीर आपको बताएगा, लेकिन हाँ, ये ज़रूरी है कि दिन में कम से कम छः से सात गिलास पानी पीना ज़रूरी है ताकि यूरिन अच्छे से आता रहे और किडनी साफ होती रहे। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप एक टारगेट सेट कर लें कि ढाई लीटर पानी आज पूरे दिन में ख़त्म करना है और उसे लेकर के पूरा दिन सिर्फ पानी पीते चले जाएं और किडनी पर एक्स्ट्रा बर्डन डाल दें। ऐसा भी आपको नहीं करना है। आपको थोड़ा थोड़ा करके पानी पीते रहना है जिससे किडनी आसानी से डिटॉक्स होती रहे। तीसरा जो कि बहुत ज़रूरी काम आपको करना है वो है अपने खाने में फाइबर को इंक्लूड करना है। जिन भी चीज़ों में अच्छी मात्रा में फाइबर है, जो भी साबुत अनाज है, उनको आपने अपनी डाइट में इंक्लूड करना है। जैसे कि कोदो को इंक्लूड कर सकते हैं, बाजरे को इंक्लूड कर सकते हैं, कंगनी को इंक्लूड कर सकते हैं। इसके अलावा और भी ज्वार को, जौ को, इनको अपने खाने में इंक्लूड करें। मोटे अनाज जो होते हैं इनमें फाइबर की अच्छी मात्रा होती है जिसकी वजह से आपके शरीर को लाभ मिलते हैं, आप पानी अच्छी मात्रा में पी पाते हैं, लंबे समय तक आपकी बॉडी जो है वो एनर्जेटिक रहती है, आप थकान और कमजोरी महसूस नहीं करते हैं, किडनी को मजबूती मिलती है और किडनी साफ भी होती है मोटे अनाज का इस्तेमाल करने से। तो इसलिए अपनी डाइट में मोटे अनाज को इंक्लूड करें। दूसरा है समय समय पर अपनी किडनी को साफ करते रहें। और तीसरा, कोई भी सीजनल सब्जी और फ्रूट्स को या जूस को या पत्तों को अपनी डाइट में इंक्लूड करें जिससे किडनी साफ अच्छे से हो सके, उसको मजबूती मिले। और Alakaline Water का इस्तेमाल ज़रूर करें, किसी ना किसी ऐसे फ्रूट्स और सब्जी को उसमें डाल करके पानी में इंक्लूड करें जिससे बॉडी को डिटॉक्स करने में आसानी हो। ये तीन छोटे छोटे से काम आपने करने हैं। रोज़ाना नहीं कर पाते हैं कोई बात नहीं, पंद्रह दिन में एक हफ्ते के लिए आप कर सकते हैं। एक हफ्ता कुछ मत कीजिए, एक हफ्ता अपनी मर्जी का खाना खाइए अच्छे से और उसके बाद एक हफ्ते के लिए बॉडी को डिटॉक्स पर रखिएगा ताकि आसानी से आपका शरीर साफ भी होता रहे, आपके ऑर्गन्स हेल्दी रहें और अगर आप इन्हें हेल्दी रहे रखेंगे तो आप खुद भी हेल्दी रहेंगे। तो चलिए, जानकारी अगर अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बहुत ख्याल रखें और हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.